Asslam o alikum and welcome in study corner. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Matthew Arnold की बहुत ही इम्पॉर्टेंट और फेमस पोएम Dovers beach को। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले like my video, subscribe my channel, press bell icon button ताकि इस तरह की जो भी videos हम आप तक पहुंच जाएं। तो आइए आज की इस ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसका आज हम एनालिसिस करेंगे कि इसमें पोएम में क्या-क्या चीज़ है और किस-किस तरीके से जो है ये चीज़ जो है इसने Matthew Arnold जो है वो लिखी है। तो आज हम इसका जो है डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को without wasting our time. Poem The Dovers Beach is written by Matthew Arnold. तो ये जो पोएम हम आज पढ़ रहे हैं Dovers beach, ये Matthew Arnold जो है वो इसका राइटर है। It is a dramatic monologue. ये एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। मोनोलॉग मीन्स ये स्पीकर जो है इसमें खुद जो है Matthew Arnold है और वही जो है वो इसमें, अ, जो है सब कुछ बोल रहा है और अपने आप से सब कुछ कह रहा है। इसमें कोई सेकंड और थर्ड पर्सन नहीं है। तो ये एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। इस पोएम के अंदर Matthew Arnold ने जो चीज़ें एक्सप्रेस की हैं वो है क्राइसिस ऑफ फेथ, मतलब सच की जो भी, अ, क्राइसिस हैं सच के बारे में वो इसमें जो है, अ, Matthew Arnold जो है वो उसने डिस्क्राइब किया हुआ है। The poem consist of four stanzas. ये जो है बहुत ही छोटी पोएम है जो फोर स्टेंजास के ऊपर कंसिस्ट करती है, जिसकी, अ, जो लाइंस हैं उसकी जो, अ, नंबर्स हैं वो वेरिएबल, अ, नंबर जो हैं वो रेंज में आते हैं फोर टू सिक्स लाइंस। हर स्टेंजा के अंदर फोर टू सिक्स लाइन की जो हैं वो, अ, आते हैं। इसमें कोई जो है कंसिस्टेंट राइमिंग स्कीम नहीं है, बल्कि इसमें जो है अलग-अलग राइम स्कीम आ रही है हर स्टेंजा में और इसमें बहुत ज़्यादा जो है एंड राइम्स भी मौजूद हैं। और ये जो पोएम है ये इर्रेगुलर आयम्बिक पेंटामीटर में जो है ये लिखी गई है। तो इसका थोड़ा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है। अब हम आते हैं इसके डिटेल एनालिसिस के ऊपर कि इसमें, अ, जो पोएट है उसने क्या कहा है। अब जो पोएम है Dovers beach, ये बहुत ही खूबसूरत पोएम है। आपको नाम से पता चल रहा है Dovers beach. डोवर जो है, आ, उसकी, अ, जो है वो हम कहते हैं डोवर इंग्लैंड की एक सिटी का नाम है, ठीक है। और बीच जो है आपको पता है कि बीच जो है वो हम, आ, सी शोर को कहते हैं। तो ये जो, आ, सारी पोएम है, ये सारी पोएम जो है वो Dovers beach के ऊपर जो है वो बनाई गई है। अब Dovers beach जो ये पोएम है इसमें जो है, आ, जो पोएट खुद है, जो राइटर है, आ, Matthew Arnold, वो जो है अपने, आ, हनीमून पर आया हुआ है अपनी न्यूली वेडेड वाइफ के साथ। मतलब उनकी नई नई शादी हुई है और वो हनीमून पर जो है Dovers beach आए हुए हैं। अब ये जो पोएम है इसकी स्टार्टिंग कैसे होती है? इसकी स्टार्टिंग होती है काम, सूदिंग और प्लीजेंट नेचर के साथ, ठीक है। इसमें जो सारा जो बातें हुई है ना कोई एंगर है, कुछ भी नहीं है इसमें। ये जो पोएम सारी है जिस तरीके से स्टार्ट हो रही है इसमें बहुत ज़्यादा कामनेस, सूथिंग और प्लीजेंटनेस है, ठीक है। डोवर जो है, अब यहाँ पर मैंने आपको जिस तरह बताया कि डोवर क्या है, इंग्लैंड की एक सिटी का नाम है डोवर।
जो कि अपने वाइट क्लिफ की वजह से फेमस है। ये बीच जो है ये इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में जो है वो आती है। तो पोएट जो है, अगर इस पोएम की बात की जाए तो पोएट जो है वो किस तरफ, वो इंग्लैंड की साइड पर जो है वो बैठा हुआ है और किस तरफ देख रहा है, फ्रांस की तरफ जो है, फ्रांस का जो कोस्ट है उसकी तरफ जो है देख रहा है। अब आप यहाँ से देखें, आप इसको समझने की कोशिश करें कि डोवर जो है वो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में आती है, ठीक है। और जो पोएट है वो कहाँ बैठा है, इंग्लैंड की साइड बैठा है और देख कहाँ पर रहा है, फ्रांस की तरफ, जो फ्रांस का कोस्ट है उसकी तरफ देख रहा है। और टाइम क्या है, नाइट का टाइम है, ठीक है, रात का टाइम है। और जो पोएट है वो अपनी न्यूली वेडेड वाइफ के साथ जो है वो इंग्लैंड की बीच के ऊपर बैठा है और रात का टाइम है और वो जो फ्रांस का कोस्ट है उसकी तरफ जो है वो देख रहा है, ठीक है। यहाँ पर स्पीकर जो है वो खुद है, ठीक है, वो खुद ही जो है वहाँ पर बात कर रहा है। अब उस बीच के ऊपर बैठ कर पोएट क्या देखता है कि एक स्मॉल लाइट है जो उसे नज़र आ रही है, उसे नज़र आ रही है ब्रीफली, और उसके बाद क्या हो रहा है कि अचानक से वो जो है वो गुम गुम हो जाती है, वैनिश हो जाती है, ठीक है। अब ये लाइट क्या रिप्रेजेंट कर रही है, रिप्रेजेंट कर रही है diminishing faith of the England people and the world around them. अब ये क्या जो है रिप्रेजेंट कर रही है कि इंग्लैंड के जो लोग हैं और उसका जो दुनिया है वहाँ पर उसकी डिमिनिशिंग फेथ को, किस तरीके से उनका फेथ जो है वो डिमिनिशिंग हो रहा है, ठीक है। इस पूरी पोएम के अंदर जो पोएट है, जो राइटर है, वो किस चीज़ की इमेज जो है वो क्राफ्ट कर रहा है, वो सी की इमेज क्राफ्ट कर रहा है, क्योंकि वो बीच पर बैठा है, मतलब सी पर बैठा है, तो सी की जो भी इमेज है वो क्राफ्ट कर रहा है। All the beauty and happiness that one may believe they are expecting is not. अब पोएट क्या कह रहा है कि ये जितनी भी खूबसूरती यहाँ पर नज़र आ रही है, जितनी भी खुशियाँ नज़र आ रही हैं लोगों के तहत जो हैं वो क्या हैं, वो क्या हैं, वो फैक्ट नहीं है, वो रियल नहीं है, ठीक है। जितना भी हम कहते हैं ना कि हम जो भी यहाँ पर चीज़ देख रहे हैं सब आर्टिफिशियल है, कोई भी चीज़ जो है वो रियल नहीं है, ठीक है। विदाउट पीस, जॉय और हेल्प, ये जितनी भी दुनिया है ये सारी दुनिया क्या है, पीस, जॉय और हेल्प के बगैर है। ये पीसलेस है, जॉयलेस है और हेल्पलेस है। कौन? ये पूरी दुनिया। और यहाँ पर जितनी भी आपको ब्यूटी और हैप्पीनेस नज़र आ रही है, कोई उसको समझता है, कोई बिलीव करता है कि वो क्या है, सच है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो रियल नहीं है, वो बल्कि फेक है। एंड इन द एंड जो इसका मेन आइडिया पोएट का है वो ये है कि जो पोएम है वो कन्वे कर रही है सिंपल सा message through love that all people can find faiths. जितने भी लोग हैं वो क्या फेथ को ढूंढते हैं। The speaker promote a world in which everyone return to steadfast faith and set aside conflict and cruelty. तो ये मैसेज है, ये मेन आइडिया है इस पोएम का, ठीक है, कि इस पोएम में क्या है कि राइटर जो है वो Dovers beach पर बैठा है अपनी न्यूली वेडेड वाइफ के साथ, और वो जो है उससे इंग्लैंड की बीच से बैठकर जो है वो फ्रांस के कोस्ट को देख रहा है, और वहाँ पर देखते हुए उसे एक लाइट नज़र आ रही है, जो कि लाइट कभी नज़र आती है और कभी गुम हो जाती है। तो उस लाइट को जो है उसने रिप्रेजेंट किया है कि ये डिमिनिशिंग फेथ है लोगों का।
तो ये जो जितनी भी बातें हैं ये सारी इस पोएम में की गई हैं कि जो भी चीज़ आपको इस दुनिया में नज़र आती हैं, जो भी हैप्पीनेस, ब्यूटीफुलनेस नज़र आती है, वो सारी क्या है, वो सारी जो लोग समझते हैं कि ये सच है, फैक्ट है, रियल है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब क्या है, झूठ है। और ये दुनिया सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो पीसलेस है, जॉयलेस है और हेल्पलेस है। तो यही है इसका और ये इसका मेन आइडिया है। और जो इस पोएम की जो टोन है वो पीस, काम जो है और प्लीजेंट जो है इसकी टोन है। और इसमें जो जो एनालिसिस हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। तो आई होप आपको आज की वीडियो वीडियो जो है वो समझ आ गई होगी। If you have any query regarding this lecture you can comment in comments section box, I will solve your query. तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।